Hello and welcome to Knowledge Junction Academy. और आज हमारा सेवेंथ लेसन है vocabulary की सीरीज़ में, और आज हम बिना टाइम वेस्ट किए, बिना फालतू के ज्ञान के हमारे फर्स्ट वर्ड पे जाएंगे। तो हमारा फर्स्ट वर्ड क्या है? एमिकेबल। एमिकेबल मतलब क्या होता है पहले ये समझता है, मेड और done in a friendly way without argument. जब आप बिना आर्ग्यूमेंट किए, बिना बहस किए फ्रेंडली वे में किसी डिसीजन पे पहुंच जाते हैं तब उसको एमिकेबल बोला जाता है। अब देखिए इसका सेंटेंस में कैसे यूज होता है। I hope that they will be able to reach amicable agreement. उनके बीच जो भी एग्रीमेंट हो रहा होगा, मैं आशा करता हूँ कि वो एमिकेबल एग्रीमेंट होगा, बहुत फ्रेंडली वे में होगा, कोई बहस नहीं होगी, कोई आर्ग्यूमेंट नहीं होगी, राइट। याद कैसे करना है देखते हैं। देखिए एम आई के साथ केबल से कनेक्टेड है, यानी फ्रेंडली वे है। एम और आई का, एम और आई का एक दूसरे में कैसा है, केबल से दोनों कनेक्टेड है और बहुत फ्रेंडली रिलेशनशिप है। आई अगर आएगा तो एम आएगा ही आएगा, आपको पता है। तो एम आई केबल से कनेक्टेड है, फ्रेंडली वे है, ठीक है। एमिकेबल मतलब क्या हो गया, फ्रेंडली वे हो गया। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट वर्ड है प्रूडेंट। प्रूडेंट मतलब क्या होता है देख लेते हैं पहले इसकी मीनिंग। मीनिंग होता है इसका sensible and careful when making judgments and decisions, avoiding unnecessary risks, ठीक है। तो सेंसिबल और केयरफुल वे में जब आप अच्छे से सोच के जजमेंट्स लेते हो और डिसीजन लेते हो और कोई भी फालतू के रिस्क नहीं उठाते हो, तब उसको हम क्या बोलते हैं, प्रूडेंट बोलते हैं, ठीक है। आप हिंदी में आप सेंटेंस पढ़ सकते हो, मूल्यांकन और निर्णय करने में सावधान और विवेकपूर्ण, अनावश्यक खतरों से बचते हुए, ठीक है। तो इसका मतलब हो जाता है प्रूडेंट। सेंटेंस में कैसे यूज होता है देख लेते हैं। सेंटेंस में होता है जैसे आप किसके लिए यूज करते हैं, अ प्रूडेंट मैनेजर, ठीक है, प्रूडेंट रूलर्स। तो प्रूडेंट मैनेजर क्या हो गया, जो बिना रिस्क फ्री डिसीजन ले रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, प्रूडेंट मैनेजर बोलेंगे। या रूलर जो ऐसे डिसीजन ले रहा है जो सोच के ले रहा है, केयरफुली ले रहा है और बिना किसी रिस्क के ले रहा है, तो उसको प्रूडेंट रूलर बोलेंगे। इसको याद कैसे करना है, mnemonics देखते हैं। प्रेसिडेंट बहुत केयरफुल जजमेंट्स देते हैं, तो प्रूडेंट आपको किसके तरह साउंड कर रहा है, प्रेसिडेंट जैसा साउंड कर रहा है कि नहीं, प्रेसिडेंट जैसा साउंड करता है हमारा प्रूडेंट। और प्रेसिडेंट जो भी डिसीजन लेता है वो बहुत केयरफुल जजमेंट लेता है अपने कंट्री के लिए या फिर किसी भी, किसी भी डिफेंस के लिए या कहीं भी। मतलब मान लीजिए प्रेसिडेंट कोई डिसीजन ले रहा है किसी भी चीज़ के लिए, तो वो बहुत केयरफुल और रिस्क फ्री डिसीजन लेता है, राइट। तो प्रूडेंट आप प्रेसिडेंट से याद रखोगे, राइट। याद हो गया होगा ये, यहीं का यहीं याद हो गया होगा आपको। अब देखते हैं पेनेशिया। पेनेशिया क्या होता है ये समझते हैं। Something that will cure all diseases और solve all problems and difficulties, a universal remedy, ठीक है। पेनेशिया क्या है आपका, ऐसी आप बोल सकते हो दवा है या फिर कुछ ऐसी चीज है जो पूरी डिसीजेस या सारे प्रॉब्लम्स या सारी डिफिकल्टीज सबको खत्म कर देता है। और एक ये यूनिवर्सल रेमेडी है, ठीक है। जैसे नींबू मिर्ची लगा दो आप शॉप के आगे, कभी बुरी नज़र नहीं लगेगी। नज़र बट्टू लगा दो, कभी नज़र नहीं लगेगी। ये क्या है, ये यूनिवर्सल रेमेडी है। यूनिवर्सल नहीं बोल सकते, इंडिया की रेमेडी तो है ही कम से कम, है ना। तो अगर आप ऐसा कर लो, आँख ये आ, क्या काजल लगा लो आप यहाँ पे कहीं पे फोरहेड पे, बहुत सुंदर दिख रहे हो तो धागे मान लो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, ये आपकी यूनिवर्सल, ये पेनिशिया की तरह काम करेगी, नज़र नहीं लगेगी आपको, बुरी नज़र तो बिल्कुल ही नहीं लगेगी, जादू टोने नहीं कर पाएगा आपके ऊपर कोई, ठीक है। जोक्स अपार्ट, इसका सेंटेंस में देखते हैं क्या होगा आपका सेंटेंस। आपका होगा education is panacea for all social evils, ठीक है। ये आपका एक्चुअल में सेंसिबल आपका क्या है, एक सेंटेंस है कि एजुकेशन जो है वही सोशल एविल्स, चाहे वो टेररिज्म हो, चाहे आपका फेमिनिज्म हो, चाहे जेंडर इनइक्वालिटी हो, चाहे आपका कुछ भी कुछ भी सोसाइटी में जितनी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, उसका एक और एक पेनेशिया है, वो क्या है, एजुकेशन, ठीक है। तो पढ़ो पढ़ो, समझे, ठीक है। एजुकेशन इंपॉर्टेंट है। और देखिए इसका mnemonics कैसे करना है, पेन को सी या बोल देना। सी या मतलब क्या होता है, जाओ भाई। तो जो पेन को सिया बोल दे, है ना, पेन को भगा दे या सिया बोल दे, उसको बोलते हैं क्या, पेनेशिया। इसका थोड़ा सा फनी है पर याद हो जाएगा जीवन भर के लिए। पेनेशिया, पेन को सिया बोल दे, पेन को टाटा बाय बाय जो बोलते हैं, वो चीज़ क्या हो जाएगी, वो पेनेशिया हो जाएगी। वो ऐसी रेमेडी हो जाएगी जो आपकी सारी दिक्कतें, सारी बीमारियों को क्या कर देगी, साफ कर देगी। अब देखो, अब अब अगला हमारा वर्ड क्या है, बेनिवोलेंस। बहुत इजी इजीली याद हो जाएगा अभी के अभी, ये भी आपको याद हो जाएगा। बेनिवोलेंस का पहले मीनिंग देखते हैं क्या होता है। Kind, friendly, helpful to others, दयालु, मित्रवत और परोपकारी, ठीक है, जो दूसरे की सहायता करने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं, ठीक है, बहुत काइंड रहते हैं, बहुत फ्रेंडली रहते हैं, उनके लिए एक एडजेक्टिव यूज होता है बेनिवोलेंट, और बेनिवोलेंस क्या हो जाता है, नाउन हो जाता है, ठीक है। अब इसका सेंटेंस में यूज देख लेते हैं। सेंटेंस में है जैसे यहाँ पे he was a benevolent old man, वो एक बहुत बेनिवोलेंट ओल्ड मैन है, बहुत काइंड ओल्ड मैन है। He wouldn't hurt hurt a fly, वो मक्खी तक नहीं मारता, ठीक है। अगर चाय में उसकी मक्खी गिर जाती तो वो वैसा का वैसा पी लेता, उसको मारता नहीं है, ठीक है। Jokes apart, he was a benevolent old man, benevolent old man है, बहुत काइंड ओल्ड मैन है, और वो एक मक्खी तक नहीं मारता, ठीक है, वो एक मक्खी तक को हर्ट नहीं करेगा, ये एजम्पशन बनाया जा रहा है, ठीक है। अब देखो, अब इसको कैसे याद करना है mnemonics की हेल्प से, बिना वॉयलेंस के। जो जो भी वॉयलेंस पे ध्यान नहीं देता, जैसे हमारे महात्मा गांधी जी थे, तो वो कैसे थे, वो काइंड थे, हेल्पफुल थे, फ्रेंडली थे, तो आप कैसे याद रखोगे बिना वॉयलेंट के, बेनिवोलेंट, बेनिवोलेंट, बिना वॉयलेंट के, बिना वॉयलेंट के कैसा होगा आदमी भाई, बहुत काइंड होगा, बहुत फ्रेंडली होगा, बहुत हेल्पफुल होगा, सीधी सी बात है, तो आप सीधे याद रखोगे बिना बिना वॉयलेंट के बेनिवोलेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं विंडिकेट। विंडिकेट, अब विंडिकेट का मीनिंग देख लो आप, to prove that something is true और that you were right about doing something specially when other people thought differently, ठीक है। ये एक ऐसी चीज है, ये एक ऐसी चीज है जो आप अगर मान लो दस लोग खड़े हैं, आप अपनी एक कोई थ्योरी दे रहे हो किसी के बारे में, अपना पॉइंट रख रहे हो, तो आप सही हो लेकिन आपको सब लोग जो है वो गलत मान रहे हैं, लेकिन आप लास्ट में उसको प्रूव कर ले जाओ, जस्टिफाई करके ले जाओ, ठीक है। तो जस्टिफाई एक सिंगल सिनोनिम हो जाएगा इसका, विंडिकेट का क्या हो जाएगा, एक सिंगल सिनोनिम में अगर आपको बताना तो जस्टिफिकेशन जिसका हो, जैसे आपको लग रहा है कि सब पूरी दुनिया आपके अगेंस्ट है लेकिन एकदम से आप सही हो जाओ, तो ये इस टर्म, इसके लिए टर्म यूज होगा विंडिकेट, है ना। और इसकी एक मीनिंग होती है, वो क्या है, to prove that somebody is not guilty when they have been accused of doing something wrong or illegal, निर्दोष साबित करना, ठीक है। जब अगर आप गिल्टी हो किसी चीज के लिए और लेकिन उसके बाद आप क्या निर्दोष साबित कर दिए जाओ, ठीक है, कुछ आपने इलीगल नहीं किया हो, तो उसको क्या बोलेंगे, विंडिकेट बोलेंगे। तो इसको कैसे याद रख सकते हो आप, देखो बहुत सिंपल है, सेंटेंस देख लो पहले, she will be completely vindicated by the evidence. Evidence के एविडेंस के हेल्प से वो क्या होगी, वो एकदम उसका जो भी है, उसका जो भी मतलब वो जो बोलना चाह रही है वो एकदम जस्टिफाइड हो जाएगा, ठीक है। एविडेंस के हिसाब से वो क्या निर्दोष साबित हो जाएगी, ये भी बोला जा सकता है, ठीक है। अब देखिए इसका mnemonics कैसे याद करना है, विन द केस, विंडिकेट आपको कुछ ऐसा साउंड कर रहा है, विन द केस, तो आप ऐसे ही याद रख लोगे, ठीक है। अब क्या है, इसको हफ्ते हफ्ते में आपको रिवीजन करना पड़ेगा। दो आपको अभी भी इस लेक्चर के बाद ऑप्शन दे दिया जाए, फिर भी आप जो भी अभी पहले से लेके सात लेसन हमारे अभी तक हो चुके हैं उनमें सारे वर्ड्स आप टिक कर ले जाओगे, ये मेरी गारंटी है। स्टिल रिवीजन बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा लगता है खुद को भी जब आपको डायरेक्ट कोई पूछता है कि विंडिकेट की मीनिंग क्या होगी, तो आपको चा, चार ऑप्शन नहीं देखने पड़ते और आप डायरेक्ट मीनिंग बता लेते हो, इसलिए रिवीजन उसके लिए ज़रूरी है। नहीं तो अगर आपको चार ऑप्शन आ रहे हैं तो वो आप एक बार में आपको हमेशा के लिए यहाँ से याद हो जाएगा इस लेक्चर के बाद, इस वीडियो के बाद, ठीक है। चलो विंडिकेट क्या हो गया, विन दी केस। जब आप केस जीत जाते हो तो उसको क्या बोला जाता है, विंडिकेट बोला जाता है। जब आप निर्दोष साबित हो जाते हो तो विंडिकेट हो गए हो, मतलब है ना। She will be completely vindicated by the evidence, याद हो गया होगा। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ऑकल्ट, ठीक है। ऑकल्ट भी बहुत इंटरेस्टिंग सा वर्ड है, देखते हैं इसकी meaning. Connected with magic powers and things that can not be explained by reasons और साइंस। ऐसी मैजिक पावर्स या चीजें जो साइंस के साइंस के हेल्प से भी नहीं समझाई जा सकती, ठीक है। और जैसे यहाँ पे लिखा है हिंदी में रहस्यात्मक तर्क या विज्ञान से परे, ठीक है, जादुई, मैजिक पावर्स, सेरेमनीज एसेट्रा, जादू टोना तंत्र मंत्र भी इसी की मीनिंग है ऑकल्ट की, राइट। ठीक है, हैरी पॉटर हो गया, हैरी पॉटर जो भी तंत्र मंत्र मारता है उसको क्या बोलोगे आप, ऑकल्ट बोलोगे। अब देखते हैं इसका सेंटेंस में यूज। सेंटेंस क्या हो जाएगा, he was a wealthy, he was a wealthy man हो जाएगा यहाँ पे, who had devoted his life to a study of the occult sciences. ठीक है, वो एक बहुत रिच इंसान था, वेल्दी इंसान था, जिसने अपनी पूरी लाइफ किस साइंस को पढ़ने में लगा दी, ऑकल्ट साइंस को पढ़ने में लगा दी, यानी यानी जादू टोने के मंत्र मंत्र पढ़ने में उसने पूरा अपना जीवन लगा दिया, डिवोट कर दिया अपनी लाइफ, है ना। अब देखिए इसका mnemonics कैसे बनेगा, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, ठीक है। ऑकल्ट कैसा सा साउंड हो रहा है आपको, डिफिकल्ट सा, डिफिकल्ट सा कुछ साउंड हो रहा है, ऑकल्ट डिफिकल्ट। तो ऑकल्ट से आप कैसे याद रखोगे, ऑकल्ट यानी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, ठीक है। या आप ऐसे याद रख सकते हो ऑकल्ट यानी ऑकर्स, अकर्स बोलते हैं वैसे तो, अकर्स, अकर्स सुपर नेचुरली, सुपर नेचुरली भी चीज़ें वही होती हैं जो नेचुरल नहीं है, वो सुपर नेचुरल हो गई है ना। जो ऐसी चीज़ें जो आप देख, देखते भी होंगे, वेब सीरीज़ भी बहुत सारी, तो उसमें भी आपको सुपर नेचुरल एक सीरीज़ ही थी, है ना। तो जो भी जादू टोना ये सब होता है वो सुपर नेचुरल चीज़ों के अंदर ही आता है। तो ऑकल्ट, या तो आप इसको ऑकल्ट को ऐसे याद रख लो कि डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, या अकर्स सुपर नेचुरली अगर आप याद कर सकते हो तो वैसे याद कर लो। mnemonics इसकी सिंपल है। वैसे ऑकल्ट की मीनिंग ही इतनी अलग है कि वो आपको याद हो जाएगा। ऑकल्ट यानी मैजिक पावर्स, जादू टोना से रिलेटेड। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा। नेक्स्ट वर्ड है अपना मेनेस। मेनेस मतलब होता है, मेन एस मतलब होता है एक खतरा या फिर खतरे की आशंका को हम क्या बोलते हैं, मेनेस, ठीक है। अब देखिए इसका सेंटेंस में यूज कैसे होता है, the new road is a menace to everyone safety. मतलब जो न्यू रोड है वो क्या है, वो खतरे की घंटी है, किसके लिए, हर कोई की सेफ्टी को लेके, ठीक है। हर कोई की सेफ्टी को लेके जो न्यू रोड है वो एक खतरा है या खतरे की आशंका है, राइट। अब इसको mnemonics के कैसे याद रखेंगे, कुछ मेन, कुछ मेन, अब देखिए मेन प्लस एस, ठीक है। तो men, some men ace by threatening others. आपको पता होगा बहुत, जो बहुत पावरफुल लोग हैं अपनी कंट्री में भी, वो कैसे, मतलब कैसे इतने पावरफुल हुए हैं, तो वो कैसे एस किए हैं उन्होंने अपनी फील्ड में, कैसे आगे बढ़े हैं, तो डरा धमका के भी कुछ लोग आगे बढ़े हैं, सब नहीं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, सब मैन, इसीलिए मैंने मेंशन कर दिया भाई कि एकदम दिल पे नहीं लेने का कि men ace by threatening others, ऐसे कर दूंगा तो भाई हमारा मैन वाला जो कम्युनिटी है वो गुस्सा आ जाएगा, तो ऐसा नहीं, सम मैन, ठीक है, कुछ लोग क्या है कि आगे बढ़ते हैं बाई थ्रेटनिंग अदर्स, ठीक है। एस यानी जीतना भी होता है, some men ace by threatening others, ठीक है। तो यानी क्या है? मिनेस का मतलब क्या हो जाएगा आपका? डेंजर और थ्रेट, खतरे या खतरे की आशंका, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, डिलीनिएट क्या होता है। अब डिलीनिएट का पहले मीनिंग देख लो, टू डिस्क्राइब और draw something in a great detail, to mark the boundary of something, ठीक है। अत्यंत विस्तार से वर्णन या रेखांकन करना, रूपरेखा प्रस्तुत करना, अंकित करना, सीमा निर्धारण करना, ठीक है। डिलीनिएट का मतलब क्या हो गया, जब बहुत अच्छे डिटेल से आप चीज़ें समझा देते हो, मैप वैप बना के दिखा देते हैं, जैसे रवि सर हमारे पॉलिटी में बहुत सुंदर सुंदर मैप बना के आपको डिटेल में चीज़ें बताते हैं, ठीक है। और to mark the boundary of something, किसी की बाउंड्री जब बनाई जाती है, ठीक है, डिटेल्ड में, वो भी डिटेल्ड वे में, सा, साफ सुथरे तरीके से, तो उसको डिलीनिएट बोलते हैं। सेंटेंस देखते हैं इसका क्या होगा, the way to the hospital was clearly delineated on the map. जो हॉस्पिटल के लिए जो रास्ता जाता है उसको बहुत ही शानदार तरीके से ड्रॉ किया गया है किसमें, मैप में, ठीक है। तो आपको यहाँ पे यूज भी समझ में आ गया कैसे यूज करना है। अब इसको देख लेते हैं भाई कि कैसे इसको आपको याद रखना है। बहुत सिंपल है इसका भी mnemonics देखो, डिलीवर्ड नीट एंड क्लीन, ठीक है। दिल्ली से आपको क्या याद रखना है, डिलीवर्ड नीट आपको समझ में आ ही रहा है, तो डिलीवर्ड मतलब प्रस्तुत किया गया है बहुत नीट एंड क्लीन तरीके से, तो उसको हम बोलते हैं डिलीनिएट, ठीक है। जब बहुत ही नीट एंड क्लीन तरीके से जब आप कोई चीज़ पेश करते हैं, आप अपनी ड्राइंग पेश करते हैं, आप अपना मैप पेश करते हैं, आप बाउंड्री बना के किसी की दिखाते हैं किसी भी चीज़ की, तो उसको क्या बोला जाएगा, डिलीनिएट बोला जाएगा, ठीक है। Delivered in neat and clean way, ऐसे याद रखना है आपको इसकी mnemonics. नेक्स्ट वर्ड देखते हैं एमिनेंट। बहुत सिंपल है इसका, तो आप कभी जीवन में नहीं भूलोगे। क्यों नहीं भूलोगे अभी देखते हैं। इसकी मीनिंग क्या है। आ, चलो mnemonics पहले ही आ गया, कोई बात नहीं। मीनिंग देखो इसकी, used about a person, famous and important, ठीक है, व्यक्ति प्रख्यात और महत्वपूर्ण, प्रतिष्ठित, ठीक है, जो कि बहुत ही फेमस होता है, सेलिब्रिटी टाइप का आदमी क्या होता है उसे हम बोलते हैं एमिनेंट, ठीक है। प्रेसिडेंट हो गए, प्राइम मिनिस्टर हो गए कंट्रीज के, या हॉलीवुड सेलिब्रिटीज, बॉलीवुड सेलिब्रिटीज हो गए, बहुत और भी जितने भी फील्ड में जो नॉन पीपल होते हैं उनको एमिनेंट पर्सनैलिटी बोला जाता है, ठीक है। अब इसको सेंटेंस में यूज़ करना होगा तो एन एमिनेंट साइंटिस्ट भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, जो आपको यूज़ करना है। एमिनेंट यानी नॉन साइंटिस्ट हो जाएगा, ठीक है, तो एन एमिनेंट साइंटिस्ट। अब देखो इसकी mnemonics बहुत सिंपल है। एमिनेम आप जानते होगे, एक रैपर है बहुत बड़े, नहीं जानते हो तो सुन लेना एक बार, अब मज़ा आ जाएगा। सुपरसोनिक स्पीड, ठीक है, पता ही होगा वैसे तो मैक्सिमम लोगों को, क्योंकि क्या है कि इम्प्रेस इम्प्रेस करने के लिए लोगों को हम इंग्लिश गाने की तरफ रुख कर लेते हैं धीरे से, भले हमें लिरिक्स नहीं समझ में आती लेकिन हम सुनते हैं, ठीक है। तो जब हम सुनते हैं तो एमिनेम कहीं ना कहीं आते भी हैं, तो एमिनेम का जब रैप सुनोगे तो आप ठीक है, तो एमिनेम से अब भटकते नहीं है, mnemonics आपका एमिनेम है, एमिनेम से आपको याद करना है कि एमिनेम एक बहुत एमिनेंट पर्सनैलिटी है, तो एमिनेम से आप क्या याद रखोगे, एमिनेंट याद रखोगे, राइट। एमिनेम, एमिनेम बहुत ग्रेट पर्सनैलिटी है, इसलिए वो क्या है, एमिनेंट पर्सनैलिटी है, ठीक है। एमिनेंट आपको एमिनेम से याद रख लेना है। चलो नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, रैवेज। ठीक है, ये भी सिंपल है बहुत। रैवेज मतलब क्या होता है, to damage something very badly, to destroy something, किसी चीज को बुरी तरह नुकसान पहुंचाना, किसी वस्तु को नष्ट करना, रैवेज का मतलब होता है। ठीक है, जो भी आप चीजें तोड़ फोड़ करते हो, इधर उधर तबाही मचा देते हो, तो उसको क्या बोल देते हो, रैवेज बोल देते हो। अब सेंटेंस में यूज देखते हैं, the forest was ravaged by fire. अभी बांधवगढ़ में बहुत नेशनल पार्क है एमपी का, बहुत फेमस, वहाँ पे बहुत भीषण आग लगी हुई है और ईसा में लगी हुई थी, जिसको न्यूज़ का कवरेज, मीडिया कवरेज नहीं मिला, बट स्टिल बहुत, मतलब ये एक एग्जाम्पल उसी का बोल सकते हैं, the forest was ravaged by fire, पूरा फॉरेस्ट तहस तहस नहस हो चुका है आपके किससे, आग से। अब इसका mnemonics बहुत ही सिंपल, रैवेज में ही छुपी है मीनिंग क्या, डैमेज। डैमेज से याद रख लो भाई, डैमेज नहीं तो सैवेज से याद रख लो, ठीक है, सैवेज नहीं तो रिवेंज से याद रख लो, जैसे याद हो सके वैसे याद रख लो। वैसे रैवेज से डैमेज बहुत मिलता जुलता है, तो रैवेज डैमेज, रैवेज मतलब होता है डैमेज कर देना किसी भी चीज़ को बहुत खतरनाक तरीके से, एकदम तबाह कर, कर देना, नष्ट कर देना, है ना, तो रैवेज यानी डैमेज। चलो अगला देखते हैं हम क्या होगा, सुपरस्टिशियस और मेंटर। अब देखिए ये दो वर्ड्स जो हैं ये बहुत सिंपल हैं। ये जब मैं बना रहा था ये पीपीटी, पर्टिकुलर पीपीटी इस पे को बना रहा था, तो मेरे सामने ये दो, दो टर्म्स भी आए थे, तो मैंने इसको समझाने के लिए कुछ भी नहीं किया, ठीक है, इसकी mnemonics मैंने नहीं बनाई इसको, क्योंकि आप मैक्सिमम लोग जानते हो, ठीक है, और अगर जानते हो तो आपको कमेंट भी करना है इन दोनों के मीनिंग कहाँ पे, कमेंट बॉक्स पे। सुपरस्टिशियस और मेंटर दोनों की आप मीनिंग मुझे बताओगे, और अगर आपको mnemonics बनानी होगी तो आप वो भी बना के बता सकते हो, ठीक है। चलो एडॉन का देखते हैं, एडॉन का क्या, एडॉन का क्या होता है मीनिंग। एडॉन की मीनिंग भी बहुत सिंपल है, to add something in order to make a thing और पर्सन मोर अट्रैक्टिव और ब्यूटीफुल, मतलब अधिक आकर्षण या मोहक बनाने के लिए सजाना। जब आप चीज़ें सजाते हो या फिर लड़कियां जैसे ऑर्नामेंट्स की हेल्प से सजती हैं, ठीक है, ऑर्नामेंट पहनती हैं, ज्वेलरीज पहनती हैं, तो वो क्या है, वो एडॉन है, राइट। तो जो आप कुछ चीज़ें ऐड करते हो चीज़ों को या पर्सन को और ब्यूटीफुल और अट्रैक्टिव बनाने के लिए, उसको आप क्या बोलोगे, एडॉन बोलोगे। सेंटेंस में कैसे यूज होगा देखते हैं। She likes to adorn herself with jewels, ठीक है, वो अपने आप को एडॉन करने के लिए क्या करती है?
जीवल्स का यूज करती है, राइट। अब एडॉन का मुझे synonyms भी आप कमेंट में बताओगे। बहुत सिंपल है, खाने को अगर सजाते हैं तो उसको क्या बोला जाता है, बहुत सिंपल वर्ड है, ये आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। मैं बढ़िया एक हार्ट दूंगा, एक लाइक दूंगा और उन पे कमेंट भी करूंगा, ठीक है। आपको क्या करना है, जब जो डिशेस डिशेस होती हैं उसको हम होटल वगैरह में जब सजाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, एडॉन का वो सिनोनिम भी है, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ, राइट। अब देखिए, अब आपका mnemonics देखते हैं। एड प्लस ऑर्नामेंट्स, हम इसको कैसे पढ़ सकते हैं, add plus on, add ornaments. जैस, जैसे ही आप ऑर्नामेंट्स ऐड करते हो तो क्या होता है, एक पर्सन की जो आपकी अट्रैक्टिवनेस है और ब्यूटीफुलनेस है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो आप ऐड प्लस ऑन को ऑर्नामेंट्स पढ़ सकते हो, ऐड ऑर्नामेंट्स करके आप याद कर सकते हो कि ऐसी चीज़ें ऐड कर दो जिससे बंदा या बंदी सुंदर लगने लगे, ठीक है। इनफ्रक्चुअस मतलब क्या होता है, अब ये देखते हैं, इसकी भी बहुत सिंपल मीनिंग है और mnemonics भी उतनी ईजी है। इनफ्रक्चुअस मतलब होता है पॉइंटलेस और अननेसेसरी, ठीक है, जिसकी बातों में कोई पॉइंट ना हो, कोई सेंस ना हो, या एकदम फालतू की चीज़ें हैं, फालतू की बातें, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, इनफ्रक्चुअस बोलते हैं। अब इसका देख लेते हैं हम सेंटेंस में कैसे यूज होता है। The divorce case itself remained pending until Mary died in 1800, at which point it became it became infructuous, ठीक है। डाइवोर्स केस एक चल रहा होगा, उस, वो अब क्या है, वो पेंडिंग में चला गया है कि क्योंकि जो डाइवोर्स में एक थी मैरी वही मर गई है 1800 में। अब इस टाइम पे ये सारी चीज़ें क्या हो गई, इनफ्रक्चुअस यानी पॉइंटलेस या अननेसेसरी हो गई हैं, ठीक है। समझ में आई बात, सेंटेंस आपको समझ में आ गया कैसे यूज किया जाता है इनफ्रक्चुअस को। अब mnemonic से याद करते हैं कैसे याद। अब देखो, फ्रक्चुअस आपको फ्रूट टाइप का लग रहा है, फ्रूट फुल जब चीजें होती हैं, फ्रूटफुल जब आप बोलते हो, फ्रूटफुल मतलब क्या होता है, जब आपको कुछ रिवॉर्ड मिलता है, कि कुछ आप बहुत मेहनत कर रहे हो तो आपको क्या बोला जाता है, फ्रूटफुल रिवॉर्ड मिला मुझे, मुझे जो भी मैंने मेहनत की उसका मुझे रिवॉर्ड मिला, ठीक है। अब यहाँ आगे क्या लग गया है भाई, इन लग गया है। इन का मतलब मैंने आपको बताया था नॉट या नो बोल सकते हो। जब नहीं के लिए यूज होता है क्या, इन, डिस, है ना, इर, ये सब किसके लिए यूज होता है, निगेटिव सेंस के लिए यूज होता है। तो भाई फ्रक्चुअस मतलब क्या हो गया, फ्रूटफुल हो गया, मतलब कुछ पॉइंटलेस हो गया, मतलब आ, बोल सकते हो नेसेसरी हो गई चीजें, है ना। और इन लगा दिया तो अननेसेसरी हो गई या पॉइंटलेस हो गई, किसी काम के लिए कोई इसका फल ही नहीं मिलेगा आपको, ये बोल सकते हो, कोई फल ना मिलना। इनफ्रक्चुअस मतलब कोई फल ना मिलना, सिंपल सी बात, पॉइंटलेस, अननेसेसरी। फिडिलिटी का अभी मैं नेक्स्ट क्लास में आपको इसका सब mnemonics मीनिंग्स वगैरह सब बताऊंगा। वैसे होता लॉयल्टी है, ठीक है, और इसका mnemonics एक काम करो, आपके लिए एक होमवर्क है, mnemonics इसकी आप बना के बताओगे, राइट। mnemonics इसकी आप बना के बताओगे और हो सके तो सेंटेंस में भी यूज़ करके बताओगे, ठीक है। आपको तीन चीज़ें मैंने दे दी है, क्या क्या दिया है, एडॉन में सिनोनिम बताने को दिया है मैंने आपको, फिडेलिटी की आपको mnemonics बताने दी है, और सुपरस्टिशियस और क्या मेंटर, मेंटर की आपको मीनिंग बतानी है, राइट। ये आपके लिए होमवर्क है, सीरियसली लेना, ठीक है, पॉइंटलेस मत कर देना, इनफ्रक्चुअस मत कर देना मेरी बातों को, ठीक है। तो और हाँ, जितने भी वर्ड्स हैं उसको ट्राई करो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या स्टेटस वगैरह में यूज़ करो, झाड़ो बढ़िया मस्त, ठीक है। इतनी टफ टफ वोकैब सीखो तो थोड़ा शो ऑफ करना भी बनता ही है, ठीक है। चलो आ, और stay safe, stay home, corona से बचने का और सब्सक्राइब करने का। अगर आपको लग रहा है हम लोग मेहनत कर रहे हैं कंटेंट देने में आपको, तो प्लीज़ शेयर भी ज़रूर करना। Thank you so much.